हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं उबले हुए अंडों की बहुत ही टेस्टी दो रेसिपी जो कि झटपट बन के तैयार हो जाएगी। बहुत कम मेहनत में, बहुत ही स्पाइसी, टेस्टी, जो कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए जल्दी जल्दी रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले गैस पे हमने यहाँ पे एक पैन रख लिया है और दो चम्मच हम यहाँ पे डाल लेंगे मेल्टेड बटर। आप चाहे तो यहाँ पे तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद एक छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक हम यहाँ पे डाल लेंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्ची की जगह काली मिर्च डाल सकती हैं। उसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज हम यहाँ पे डाल लेते हैं। थोड़ा सा इसको हम चम्मच से चला लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन हमें प्याज को बिल्कुल नहीं करना है, बस हल्का सा प्याज जब तक बस ट्रांसपेरेंट होने लगे इतना ही हमें प्याज को पकाना है। गैस की फ्लेम को आप यहाँ पे बिल्कुल लो ही रखें ताकि हमारे मसाले जले ना। उसके बाद हम एक बारीक कटा हुआ टमाटर यहाँ पे डालेंगे। टमाटर के आप बीज निकाल लें और जब टमाटर हल्का सॉफ्ट हो जाएगा तो आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल लेंगे। एक चौथाई चम्मच डाल लेंगे गरम मसाला और आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे। आप नमक स्वाद अनुसार डालें। और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च डालेंगे। ये देगी मिर्च है, इससे तीखी कम होती है और इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। उसके बाद मसाले को अच्छे से एक बार और हम मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो ही रखें ताकि मसाले जले ना। उसके बाद थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हमने यहाँ पे हरा धनिया डाल दिया है। इसको भी चम्मच से अच्छे से हम चला लेंगे। तो जब टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, मसाला पक जाए, ऊपर से हम यहाँ पे हाफ़ कप डाल लेंगे आलू भुजिया नमकीन। और दो अंडे हमने यहाँ पे ले लिए हैं। एक चुटकी यहाँ पे नमक डाल लेंगे अंडों में। उसके बाद अच्छे से फेंट लेंगे। और ध्यान रखना है, नमक एक चुटकी ही डालना है। नमक हमने मसाले में भी डाला है तो आप उसी हिसाब से डालें। तो जब अंडे अच्छे से मिक्स हो जाएँगे, अंडे को देखिए इस तरीके से हमें इसके ऊपर से फैलाना है और अच्छे से चम्मच से आप सेट कर लें ताकि नमकीन सब जगह अच्छे से फैल जाए। तो भुजिया नमकीन का हम ये ऑमलेट बनाने वाला है, ये बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद ढक के लो फ्लेम में हम इसे पकाएँगे, बस दो मिनट में एक साइड से पक जाएगा। उसके बाद आप देखिए इस तरीके से पैन के ऊपर हम यहाँ पे एक प्लेट रख के इसे निकाल लेंगे, क्योंकि मेरा पैन थोड़ा सा गहरा सा है, इसलिए थोड़ा सा आसानी से नहीं निकल पाता है इसमें से। तो आप अगर प्लेन तवे में बना रहे हैं तो उसमें तो ये बहुत आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि बिल्कुल नहीं चिपकेगा। तो देखिए ऊपर से ढक्कन में मैंने निकाल लिया अब उस अब हम पैन में रख देंगे इसे और गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल धीमा ही रखें। और दूसरी साइड से भी आपको सिर्फ एक मिनट पकाने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा पकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस देखिए ये हमारे आलू भुजिया ऑमलेट बन के तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी लगता है।
और बहुत ज़्यादा हैवी भी बन के तैयार हुआ है। अगर आप इसे डिनर में या लंच में भी खाएँगी तो आपका पेट बिल्कुल भरा भरा सा लगेगा। तो आप इसे किसी टाइम भी बना सकती हैं। देखिए झटपट हमारा ऑमलेट बन के तैयार हो गया और थोड़ा सा नया भी है, कुछ अलग भी है। ऊपर से आप थोड़ा सा और यहाँ पे भुजिया नमकीन डाल ली जब आप सर्व करें तो ये और ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में। तो अब हम दूसरी रेसिपी तैयार कर लेते हैं। तो गैस पे हमने यहाँ पे पैन रख लिया। एक छोटी चम्मच डालेंगे मेल्टेड बटर, आप चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा गैस को बंद कर देंगे। अब एक चौथाई चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल लेंगे लाल मिर्च का पाउडर। गैस को हमने इसलिए बंद किया है ताकि मसाले जले ना। उसके बाद हम डाल लेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे डाल लेते हैं गरम मसाला।
एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे नमक डाल लेंगे, आप नमक स्वाद अनुसार डालें। उसके बाद मसाले को अच्छे से फैला लेते हैं। अब गैस को हम ऑन कर लेंगे और यहाँ पे हमने उबले हुए अंडे ले लिए हैं। अंडे को बीच में से दो पीस आप कर ले। उसके बाद मसाले के ऊपर हम अंडे को इस तरीके से रख लेते हैं और धीमी धीमी आंच पे हम अंडे को पकाएँगे। बहुत अच्छे क्रिस्पी होने तक हमें अंडे को पकाना है। और जब ये एक साइड से अच्छे से पक जाए, कम से कम दो से तीन मिनट का समय लगेगा। अब हम इन्हें दूसरी तरफ़ पलट लेंगे और दोनों साइड से हम इन्हें बहुत अच्छे से क्रिस्पी मसालों के साथ पका लेंगे। और आपको बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल भी नहीं करना है, बस एक ही चम्मच आप तेल में इन्हें अच्छे से फ्राई करें। तो देखिए हमारे कितने टेस्टी मसाला अंडे बन के तैयार हो गए। अब हम इनकी चाट बनाएँगे तो गरम गरम अंडे हम प्लेट में डाल लेंगे। तो अंडे ऐसे ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, बहुत क्रिस्पी लगेंगे। आप ज़रूर इनको एक बार बना के देखिए। आप ऐसे ही खा सकते हैं या देखिए मैंने इसकी थोड़ा सा चाट भी बना ली है। तो थोड़ा सा बारीक कटे हुए हम यहाँ पे प्याज डाल लेते हैं और थोड़ी सी बारीक कटे हुए हम टमाटर डालेंगे। बीज आप टमाटर के पहले निकाल लें। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर से हम हरा धनिया डाल लेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पे भुना हुआ जीरा डाल लेते हैं और थोड़ा सा आप यहाँ पे चाट मसाला डाल लें या चाहे तो आप ऊपर से हल्की सी काली मिर्च भी डाल सकते हैं, इससे ये और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे खाने में। और वैसे भी सर्दियों का मौसम है, सर्दियों में तो ऐसी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। ऊपर से थोड़ा सा आप यहाँ पे नमकीन डाल सकती हैं, आपके घर में कोई भी सेव या भुजिया नमकीन हो वो ऊपर से आप डाल लें। तो देखिए ये हमारी एक चाट बन के तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। तो ये रही मेरी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूँगी आपको अगली ही एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।